ग्यान देट रेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे एक ऐसी जगह के बारे में जहां बिप्दा से पहले ही जो पानी है वो काला हो जाता है आपने कई परकार के चमतकारी मंदिरों के बारे ने पढ़ा और सुना होगा आज आपको हमें एक ऐसे चमतकारी मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं कि बड़ी बिप्दा आने से पहले ही इस मंदिर के कुंड़ का पानी काला हो जाता है हम बात कर रहे हैं खीर बभवानी देवी के मंदिर की जो जंबू और कश्मीर के गांदरबल जिले में तुलमुला गाओं में एक पवित्र पानी के चश्मे के ऊपर ये मंदिर इस्थित है जो कश्मीरी पंडितों की आस्ता का केंदर है ये श्री नगर से 27 किलोमीटर पूर्व में इस्थित है खीर बभवानी देवी की पूजा लगबग सभी कश्मीरी हिंदू और बहुत से गयर कश्मीरी हिंदू भी करते है परंपरिक रूप से वसंत रितू मेंने खीर चड़ाई जाती थी इसलिए इनका नाम खीर बभवानी पड़ा है इन्हें महारग्या देवी भी कहा जाता है इस मंदिर में एक शट कोनिये जड़ना है जो देवी का प्रतीक है किव दंती हैं कि हिंदूों के देवता राम ने अपने निर्वासन में इस मंदिर का इस्तमाल पूजा की जगह के रूप में किया थो निर्वासन की अबदी समाप्त होने के बाद भगवान हनवान को देवी की मुर्ती को शादी पूरा अस्तांत्रित करने के लिए कहा गया जहां यह अब्भी इस्तत है यह मंदिर की खास बात यह है कि देश में बड़ी विप्दा आने से पहले इस मंदिर के कुंड का पानी काला हो जाता है अधिकतर रंगों का कुई महतु नहीं होता प्रन्तु जल का रंग काला या गहरा होने पर कश्मीर के लिए अशुप शंकेत माना जाता है और बहराल इस वर स्कुंड का जल शुद यहां साफ है श्यदालों का मानना है कि यह घाटी के लिए शुप संकेत है श्यदालों मंदिर परिश्वर में बने पवित्र जढ़ने में दूद यहां खीर अर्पित करता है ऐसी माननेता है कि मंदिर के नीचे बैने वाले पवित्र जढ़ने के रंग से घाटी की स्थिती का संकेत मिक्ता है कश्मीर में आई कई विबदाओं से पहले इस कुंड का पानी का रंग बदू चुका है जब 2014 में कश्मीर में बाढ़ आये थी तब भी आपदा आने से पहले इस मंदिर के कुंड का पानी गहरा काला हो गया था तब ही सब पंडित समझ गये थे क्योंकि बड़ी आपदा आने वाली है यह मंदिर है कश्मेरी पंडितों की आस्ता का किन्द हर साल जून में शुकिल पच्छ की जेस्ट अस्टमी पर यहां मेला लगता है धन्यवाद आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंड़ी दीजिए धन्यवाद